Hello everyone, welcome you all. आज का हमारा M.Sc का टॉपिक है one group carbon carbon disconnection of alcohol. इस वीडियो के अंदर हम alcohol के one group carbon carbon disconnection को डिस्कस करेंगे और ये जो डिस्कनेक्शन है ये हम दो तरीके से देखने वाले हैं, one one carbon carbon disconnection और one two carbon carbon disconnection. जब हम alcohol का one one carbon carbon disconnection करवाते हैं तो वहां से हमें दो तरीके के फंक्शनल ग्रुप सिंथेसिस होते हुए दिखाई देते हैं, जिसके अंदर पार्ट ए में होगा synthesis of alcohol, बी के अंदर होगा सिंथेसिस ऑफ कार्बोनिल कंपाउंड। इसी तरीके से जब हम alcohol का one two carbon carbon disconnection करवाएंगे तो वहां पर हमें सिंथेसिस देखने को मिलेगा alcohol का और कार्बोनिल कंपाउंड का। तो अब हम इन्हीं चारों टाइप को डिटेल से डिस्कस करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से alcohol के अंदर one group carbon carbon disconnection apply किया जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहला जो एग्जाम्पल आता है हमारा वो है synthesis of alcohol. अब यहाँ पर क्या करते हैं, हम alcohol का सिंथेसिस करवाते हैं, लेकिन उसका सिंथेसिस करवाने से पहले हमें उसके ऊपर disconnectionapproach अप्लाई करनी पड़ेगी, जो कि है one group carbon carbon disconnection. काफी सारे alcohol डिस्कनेक्शन के बाद में हमें ग्रिग्नार्ड रिएजेंट देते हैं एज ए स्टार्टिंग मटेरियल। तो यहाँ पर हमारा जो मॉलिक्यूल है जिसे हम टारगेट मॉलिक्यूल बोलते हैं वो है एक alcohol कंटेनिंग टारगेट मॉलिक्यूल। यहाँ पर आपको हाइड्रोक्सी ग्रुप दिखाई दे रहा है और इस हाइड्रोक्सी ग्रुप और ये हाइड्रोक्सी ग्रुप जिस कार्बन पर लगा हुआ है उसे हम नाम देते हैं कार्बन नंबर वन। और इस कार्बन नंबर वन का जब ये बॉन्ड डिसोसिएट होता है तो इसी डिसोसिएशन को या फिर इसी डिस्कनेक्शन को हम बोलते हैं one one carbon carbon disconnection. तो जब ये यहाँ से डिस्कनेक्ट होगा तो यहाँ पर आपको दो तरीके की एनायनिक और कैटायनिक स्पीसीज देखने को मिलेगी, जिन्हें हम बोलते हैं सिंथोन। यहाँ पर आपको एनायनिक सिंथोन देखने को मिल रहा है या फिर आप बोल सकते हैं यहाँ पर आपको कार्बनाइन देखने को मिल रहा है और यहाँ पर कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हुआ है। जनरली हम कोई भी रिएक्शन देखते हैं तो वहां पर आपको मोस्टली कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होता हुआ दिखाई देगा और कार्बनाइन का फॉर्मेशन तभी होगा जब ये कार्बन किसी मोस्ट इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट के साथ में अटैच होगा। तो यहाँ पर हमारे पास ये दो सिंथोन बनते हैं। ये वाला सिंथोन जिसके अंदर कार्बोकैटायन बना है जो कि बहुत कॉमन होता है किसी भी केमिकल रिएक्शन के अंदर, तो इसे हम सिंपली सिंथोन बोलेंगे। लेकिन ये कार्बोकैटायन जो कि सभी रिएक्शन के अंदर जनरली नहीं बनता, तो इस तरीके का जो सिंथोन होता है उसे हम बोलते हैं अम्पुलन सिंथोन। और अगर अम्पुलन सिंथोन के लिए आपको और ज्यादा अच्छे से समझना होगा तो आपके लिए एक रिवर्सल ऑफ पोलैरिटी की वीडियो बना रखी है, उसे आप जरूर देखिए, जिसका लिंक मैं आपको आई बटन पर प्रोवाइड करवा दूंगी। तो यहाँ पर जब ये दोनों सिंथोन बन जाते हैं तो ये दोनों सिंथोन ही अनस्टेबल होते हैं। अब इनको स्टेबल करने के लिए इन्हें ऐसे स्पीसीज के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा जो कि स्टेबल हो और रिएक्शन के अंदर पार्टिसिपेट कर सके। तो इसलिए हम इस अम्पोलन सिंथोन को कन्वर्ट करेंगे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के अंदर और ये वाला जो नॉर्मल सिंथोन है ये कन्वर्ट होगा कीटोन ग्रुप के अंदर। अब यहाँ पर आपको दो सिंथेटिक इक्विवेलेंट देखने को मिल रहे हैं। अब इन दोनों सिंथेटिक इक्विवेलेंट का यूज करेंगे हम जब हम इस पर्टिकुलर टारगेट मॉलिक्यूल का सिंथेसाइज करेंगे, यानी alcohol का सिंथेसिस करेंगे। तो alcohol का सिंथेसिस करने के लिए हम यहाँ पर लेते हैं कीटोन, जो कि हमारा यहाँ पर सिंथेटिक इक्विवेलेंट था, और इसी के साथ में हम लेते हैं यहाँ पर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, जो कि हमें इस डिस्कनेक्शन के अंदर अम्पोलन सिंथोन से मिला था।
तो इन दोनों की रिएक्शन होगी और इसका हाइड्रोलाइसिस करवाया जाएगा। जब हम इनका जब हम इनका हाइड्रोलाइसिस करवाएंगे तो हमें यहाँ पर ये वाला मॉलिक्यूल एज ए प्रोडक्ट देखने को मिलेगा, जो कि हमारा टारगेट मॉलिक्यूल था। तो इस तरीके से हम alcohol का सिंथेसिस करते हैं। इसी के साथ हम एक और एग्जांपल देख लेते हैं। हमने यहाँ पर लिया हमारा टारगेट मॉलिक्यूल और इस टारगेट मॉलिक्यूल के अंदर ये वाला जो कार्बन है, जो कि कार्बन नंबर वन है, इस कार्बन के साथ में आपको दो फेनिल ग्रुप अटैच होते हुए दिखाई देंगे और साथ में आपको यहाँ पर हाइड्रोक्सी ग्रुप अटैच होता हुआ दिखाई देगा। तो इस टारगेट मॉलिक्यूल के अंदर आपको दिखाई देगा one one carbon carbon disconnection, जिसके बाद में आपको सिंथोन मिलेंगे और सिंथोन के बाद में आपको इस तरीके के सिंथेटिक इक्विवेलेंट देखने को मिलेंगे। और इन सिंथेटिक इक्विवेलेंट का यूज करेंगे हम सिंथेसिस के अंदर। तो जब हम इसका सिंथेसिस करेंगे तो यहाँ पर हम ये दोनों synthetic equivalent as a reactant लेंगे, जिसके बाद में आपको फाइनली प्रोडक्ट जो देखने को मिलेगा वो ये वाला देखने को मिलेगा, जो कि हमारा डिस्कनेक्शन के अंदर टारगेट मॉलिक्यूल था। तो ये था हमारा फर्स्ट पार्ट, जिसके अंदर हमने alcohol का one group carbon carbon disconnection देखा, जिसके बाद में हमने alcohol का सिंथेसाइज किया। अब हम बात करते हैं synthesis of carbonyl कंपाउंड की। नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट आता है वो है synthesis of carbonyl compound. Carbonyl compound का सिंथेसिस हम उसके कोरस्पॉन्डिंग alcohol का ऑक्सीडेशन करवाकर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा एक कार्बोनिल कंपाउंड, जिसे हम यहाँ पर बोलेंगे टारगेट मॉलिक्यूल। जब हम इस टारगेट मॉलिक्यूल पर फंक्शनल ग्रुप इंटरकन्वर्जन अप्लाई करेंगे तो ये जो कीटो ग्रुप है ये चेंज हो जाएगा हाइड्रोक्सी ग्रुप के अंदर। यानी कि हम यहाँ पर फंक्शनल ग्रुप इंटरकन्वर्जन इसलिए अप्लाई करते हैं ताकि हमारे लिए जो आगे की रिएक्शन है वो परफॉर्म करना ईजी हो जाए। और अगर आपको फंक्शनल ग्रुप इंटरकन्वर्जन के बारे में और अच्छे से जानना है तो मैंने इसके लिए एक वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक मैं आपको आई बटन पर प्रोवाइड करवा दूंगी। तो एक बार आप वो वाली वीडियो भी जरूर देखिए। तो यहाँ पर ये जो कीटो ग्रुप है ये चेंज हो जाएगा यहाँ पर हाइड्रोक्सी ग्रुप के अंदर। और अब हम यहाँ पर हाइड्रोक्सी ग्रुप के ऊपर क्या करेंगे, one one carbon carbon disconnection apply करेंगे, जिसके बाद में आपको यहाँ पर ये दो सिंथोन देखने को मिलते हैं। इन दो सिंथोन के बाद में आपको इसे चेंज करना पड़ेगा इनके सिंथेटिक इक्विवेलेंट के अंदर। और जब हम इनका सिंथेटिक इक्विवेलेंट बना लेते हैं तो यहाँ पर आपको क्या है, कार्बोनिल ग्रुप देखने को मिलता है। यहाँ पर ये कार्बोनिल ग्रुप कंटेनिंग कंपाउंड है, इसका हम करवाएंगे फिर से फंक्शनल ग्रुप इंटरकन्वर्जन, जिसके बाद में ये जो कार्बोनिल ग्रुप है ये चेंज हो जाएगा अल्कोहलिक ग्रुप के अंदर। फिर से हम इस मॉलिक्यूल का फंक्शनल ग्रुप इंटरकन्वर्जन करवाएंगे, जिसके बाद में आपको ये दो तरीके के सिंथोन देखने को मिलेंगे। और इन दोनों सिंथोन से आपको यहाँ पर दिखाई देगा ये वाला जो सिंथोन है ये बनाएगा कार्बोनिल कंपाउंड और ये जो दूसरे वाला सिंथोन है ये बनाएगा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। तो अभी इस प्रोसेस के अंदर हमने कार्बोनिल ग्रुप का डिस्कनेक्शन देखा और ये जो कार्बोनिल ग्रुप का फॉर्मेशन है ये हम किससे करवा सकते हैं, इस alcohol के ऑक्सीडेशन से। तो अब हम इसी प्रोसेस का सिंथेसिस देखेंगे। तो इसे सिंथेसिस करने के लिए हम यहाँ पर क्या लेते हैं, शुरू के अंदर लेते हैं ग्रिग्नार्ड रिएजेंट और यहाँ पर हम लेते हैं फॉर्मेल्डिहाइड, जो कि हमारे यहाँ पर सिंथेटिक इक्विवेलेंट थी। हम इन दोनों का जब हाइड्रोलाइसिस करवाएंगे तो आपको इस तरीके से हाइड्रोक्सी ग्रुप कंटेनिंग कंपाउंड देखने को मिलेगा। अब ये जो अल्कोहलिक कंपाउंड है इसका जब हम ऑक्सीडेशन करवाएंगे तो ये कार्बोनिल ग्रुप के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। अब इस कार्बोनिल ग्रुप का हम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के प्रेजेंस में इसका हाइड्रोलाइसिस करवाएंगे, जिसके बाद में आपको इस तरीके का कंपाउंड देखने को मिलेगा।
यानी कि यहाँ पर जो एल्डिहाइड ग्रुप था वो कन्वर्ट हो चुका है हाइड्रोक्सी ग्रुप के अंदर। अब हम फिर से इस मॉलिक्यूल का ऑक्सीडेशन करवाएंगे और ऑक्सीडेशन करवाने के बाद में आपको यहाँ पर कीटो ग्रुप देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से हमने alcohol के ऑक्सीडेशन से कार्बोनिल ग्रुप का फॉर्मेशन किया है। तो ये बात हुई हमारे one one carbon carbon disconnection की, जो कि हमने alcohol के अंदर देखा। अब हम बात करेंगे one two carbon carbon disconnection की। तो जब हम one two carbon carbon disconnection apply करके alcohol का सिंथेसिस करते हैं तो उसके लिए किस तरीके से रिएक्शन होगी, अब हम वो डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर alcohol के सिंथेसिस के लिए हम one two carbon carbon disconnection के अंदर इपोक्साइड रूट है वो यूज करेंगे। अब इस बात को आप एक एग्जांपल से समझिए। इस एग्जांपल के अंदर हमने ये लिया हमारा टारगेट मॉलिक्यूल। इस टारगेट मॉलिक्यूल के अंदर जहां पर फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ है उस कार्बन को हम बोलेंगे कार्बन नंबर वन, और इस कार्बन के साथ में जो आपको ये वाला कार्बन दिखाई दे रहा है इसे हम बोलेंगे कार्बन नंबर टू। ये वाला भी आपको कार्बन नंबर टू ही दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं one two carbon carbon disconnection की। तो अब यहाँ पर one two carbon carbon disconnection करवाने के लिए हम ये वाला बॉन्ड यहाँ से डिस्कनेक्ट करेंगे, जिसके बाद में हमें यहाँ पर दो तरीके के सिंथोन देखने को मिलेंगे। एक ये वाला सिंथोन होगा और एक ये वाला सिंथोन होगा। यहाँ पर आपको कैटायनिक और एनायनिक फॉर्म में सिंथोन देखने को मिल रहे हैं जो कि अनस्टेबल होते हैं। अब इनको स्टेबल करने के लिए हमें इनको ऐसे स्पीसीज के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा जो कि आगे जाके जब हम इनका सिंथेसिस करवाएं तो अच्छे से सिंथेसाइज हो सके। तो इस पर्टिकुलर सिंथोन से हम बनाएंगे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट और इस सिंथोन से हम बनाएंगे इपोक्साइड रिंग। तो यहाँ पर ये जो इपोक्साइड रिंग और ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है ये बाद में यूज होंगे जब हम alcohol का सिंथेसिस करवाएंगे, वहां पर ये दोनों एज ए रिएक्टेंट यूज होंगे। तो अब हम इसका सिंथेसिस भी देख लेते हैं। तो सिंथेसिस के अंदर हम लेते हैं इपोक्साइड रिंग, जिसकी हम रिएक्शन करवाते हैं ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ में। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ में जब हम रिएक्शन करवाते हैं तो ये जो ऑक्सीजन है ये इस बॉन्ड को अपनी तरफ शिफ्ट कर लेगा और यहाँ पर क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा, और इस पॉजिटिव चार्ज पर ये जो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है ये जाकर अटैक कर देगा। उसके बाद में इसका हाइड्रोलाइसिस होगा और फिर हमें ये वाला प्रोडक्ट देखने को मिलेगा जो कि हमारा पर्टिकुलर डिस्कनेक्शन के अंदर टारगेट मॉलिक्यूल था। तो इस तरीके से हम करवाते हैं synthesis of alcohol जब हम one two disconnectionapproach apply करते हैं। इसके बाद में हमारा जो फाइनल पॉइंट आता है वो है synthesis of carbonyl कंपाउंड। हम यहाँ पर कार्बोनिल कंपाउंड का सिंथेसाइज करेंगे alcohol के ऑक्सीडेशन से। यहाँ पर ये हमारा टारगेट मॉलिक्यूल, इस टारगेट मॉलिक्यूल के अंदर प्रेजेंट है ये हाइड्रोक्सी ग्रुप। इस हाइड्रोक्सी ग्रुप से डायरेक्टली अटैच जो कार्बन है उसे हम बोलेंगे कार्बन नंबर वन, और इसके बाद में ये है कार्बन नंबर टू। तो यहाँ पर जब हम one two carbon carbon disconnection लगाएंगे तो यहाँ पर हमें ये वाला जो बॉन्ड है ये ब्रेक करना पड़ेगा, जिसके बाद में आपको ये दो तरीके के सिंथोन देखने को मिलेंगे। अब इन दोनों सिंथोन को जब हम इनके सिंथेटिक इक्विवेलेंट के अंदर कन्वर्ट करते हैं तो आपके ये दोनों तरीके के रिएजेंट देखने को मिलते हैं। अब हम इन दोनों रिएजेंट का यूज करेंगे जब हमें वापस से इस टारगेट मॉलिक्यूल का सिंथेसिस करना हो। अब हम इसकी सिंथेसिस प्रोसेस देखते हैं। तो इसकी सिंथेसिस प्रोसेस के अंदर हम ये इपोक्साइड रिंग लेंगे जो कि यहाँ पर हमारी एज ए सिंथेटिक इक्विवेलेंट थी।
तो इसे हम यहाँ पर यूज करेंगे सिंथेसिस के अंदर एज ए रिएक्टेंट, जिसकी रिएक्शन हम करवाएंगे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ में और साथ में इसका करवाएंगे हाइड्रोलाइसिस, जिसके बाद में आपको इस तरीके का जो मॉलिक्यूल है वो एज ए प्रोडक्ट देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पर one two carbon carbon disconnection करवाते टाइम क्या था, इस यहाँ पर टारगेट मॉलिक्यूल था। तो इस तरीके से हम alcohol को लेकर one group carbon carbon disconnection apply करते हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो please like share and subscribe कीजिए। Thank you.